नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है अनिल और आप सभी देख रहे हैं TechChip YouTube चैनल। यदि आप आईफोन यूज़र हैं या आईपैड जैसी डिवाइस का यूज़ करते हैं तो आपको थोड़ा सतर्क होने की ज़रूरत है। यदि आपको अपनी प्राइवेसी की फिक्र है तो, क्योंकि अभी कई ऐप्स ने आईफोन यूज़र को ट्रैक करने का एक नया तरीका निकाला है जो कि आपकी activities को ट्रैक कर सकती हैं, आपकी लोकेशन का पता लगा सकती हैं। जैसे कि आपको पता ही होगा कि आईफोन दूसरी एप्लीकेशंस को ट्रैक करने की परमिशन नहीं देता जब तक कि आपने उसको खुद ही अलाउ नहीं किया है। तो जब आप ऐसी किसी एप्लीकेशन को आईफोन में इंस्टॉल करके पहली बार ओपन करते हैं तो ये आपकी एक्टिविटी को ट्रैक करने के लिए परमिशन मांगती है। यदि आप यहाँ पर अलाउ नहीं करते तो वो एप्लीकेशन फिर आपको ईजिली ट्रैक नहीं कर पाती। तो फिर ऐसी एप्लीकेशन कंपनीज़ को इसकी वजह से काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। तो अब इन्होंने आईफोन यूजर्स को ट्रैक करने का एक नया तरीका निकाला है जिसमें से Facebook का नाम सबसे ऊपर है, जो कि ये एक्टिविटी कर रही है। अभी ये आपके फ़ोन के दूसरे सेंसर्स को ट्रैक करती है, जैसे कि accelerometer, बैरोमीटर, जायरोस्कोप सेंसर आदि। अब इन सेंसर को एक्सेस करने के लिए कोई स्पेशल परमिशन की ज़रूरत नहीं होती। अब इनकी मदद से आपकी फ़ोन की activities को ट्रैक किया जा सकता है, इवन आपकी लोकेशन का भी पता लगाया जा सकता है। जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ कि ऐसा कैसे हो सकता है। अब ये जो accelerometer है ये आपके फ़ोन की मूवमेंट को ट्रैक करता है, जैसे कि आप बैठे हुए हैं या चल रहे हैं या लेटे हुए हैं, साइकिलिंग कर रहे हैं, सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं या उतर रहे हैं या वर्कआउट कर रहे हैं, इससे सब पता लगाया जा सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इससे हमारी लोकेशन कैसे पता चलेगी। अब मान लीजिए आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं बस या ट्रेन में, अब आपके साथ दूसरे पैसेंजर भी बैठे हुए हैं। जब बस रुकेगी तो आप खड़े होंगे, बस से उतरेंगे और आपके साथ वाले पैसेंजर भी उतरेंगे। अब मान लीजिए उन पैसेंजर्स में से कुछ लोगों ने लोकेशन परमिशन या ट्रैकिंग को अलाउ किया हुआ है, तो ये एप्लीकेशन आपकी फ़ोन की मूवमेंट को, उसकी activities को और वाइब्रेशन को दूसरे यूजर से मैच कराएंगी और सेम मूवमेंट और activities के आधार पर ये आपके लोकेशन का पता लगा सकती हैं। इसके अलावा ये एप्लीकेशन फ़ोन के टेम्परेचर, प्रेशर, लाइट, ऑल्टीट्यूड और मैग्नोमीटर के आधार पर आपके लोकेशन का आइडिया लगा सकती हैं। तो सेम टाइम पर सेम मूवमेंट, activities, फ़ोन के प्रेशर, अल्टीट्यूड, लाइट और मैग्नोमीटर के आधार पर आपकी एग्जैक्ट लोकेशन निकाली जा सकती है। आप भले ही आपने लोकेशन परमिशन को अलाउ नहीं किया है, उसके बावजूद भी ये इसको दूसरे यूजर से मैच कराकर आपकी लोकेशन निकाल सकता है जिन्होंने भी परमिशन को अलाउ किया हुआ है। तो आजकल ऐसा भी हो रहा है। तो ऐसे बहुत से सेंसर हैं जिनको ट्रैक करने के लिए कोई स्पेशल परमिशन की ज़रूरत नहीं पड़ती। कई डिवाइस के अंदर तो और भी कई सेंसर आते हैं, जैसे कि heart rate monitor, breathing sensor, ECG जैसे सेंसर भी हैं जो कि आपकी हेल्थ को ट्रैक करते हैं। तो ऐसे सेंसर को भी एक्सेस किया जा सकता है, तो वो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन भी ये एप्लीकेशन कलेक्ट कर सकती हैं। अभी हाल ही में सिक्योरिटी रिसर्चर ने आईफोन में Facebook को ही प्रैक्टिस करते हुए पाया गया है। तो ये कंपनीज आपको ट्रैक करने के लिए नए नए तरीके ढूंढती रहती हैं। फिलहाल यदि आप इस ट्रैकिंग से बचना चाहते हैं तो आपको इन एप्लीकेशन को यूज़ करना बंद करना होगा, यानी आपको उनको भी अनइंस्टॉल करना होगा ताकि ये एप्लीकेशन आपके सेंसर को ट्रैक ना कर पाएँ जब तक कि एप्पल इसके लिए कोई अपडेट लेकर नहीं आता। तो बस आज के इस छोटे से वीडियो का मकसद आपको केवल यही बताना था कि ऐसा भी हो रहा है। इसके बारे में आपकी क्या राय है comment करके ज़रूर बताइएगा, और यदि आपको ये जानकारी पसंद आई तो उसको अपने दोस्तों के साथ अपने ग्रुप्स में शेयर जरूर कीजिएगा ताकि इसके बारे में और लोगों को भी पता चल सके।
और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और आपका एथिकल हैकिंग और cybersecurity में इंटरेस्ट है तो आप साइबर ट्यूब डॉट नेट को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर मेरी काफ़ी सारी प्रैक्टिकल वीडियोज़ मिलेंगी जो कि YouTube से डिलीट हो चुकी हैं, आप उन सबको यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और अभी इन प्रोडक्ट्स पर दिवाली ऑफर भी चल रहा है, तो आप साइबर ट्यूब डॉट नेट और TechChip डॉट नेट के प्रोडक्ट पर इस ऑफर का लाभ उठा सकते हैं। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखिएगा ताकि यहाँ पर मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी किसी नए वीडियो के अंदर। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।